नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका हमारे चैनल के ऊपर। मेरा नाम है अक्षय। आज हम review करेंगे New Royal Enfield Himalayan 450 का। टोटल फाइव कलर्स के अंदर आती है। ये आप हेनले ब्लैक कलर अपनी आंखों के सामने देख रहे हैं। प्राइस की बात करें, ये आपको पड़ती है two lakh ninety eight thousand rupees ex showroom. शुरू करने से पहले हम धन्यवाद करना चाहेंगे Jain automobile का। अगर आपको रॉयल एनफील्ड का कोई भी प्रोडक्ट परचेज करना हो, शोरूम की डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में दी गई है। दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए, विजिट कीजिए Jain automobile Hisar के अंदर। चलिए शुरू करते हैं डायमेंशन से। यहाँ पर आपको wheel base 1.5 metre, ground clearance 230 mm, length आपको 2.2 मीटर, विड्थ आपको 852 mm, हाइट आपको 1.3 मीटर, सीट हाइट आपको 805 mm मिलती है लो, 825 mm स्टैंडर्ड और 845 तक आप इसे अप कर पाएंगे। कर्व वेट आपको 196 केजी मिलता है आपकी New Royal Enfield Himalayan 450 के अंदर। इलेक्ट्रॉनिक फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम आता है जो 42 newton metre throttle body ride by wire system के साथ आता है। Wet multiplate slipper assist clutch मिलता है आपको बाइक के अंदर। बात करते हैं फ्रेम की, यहाँ पर आपको दिया जाता है steel twin spar tubular frame. Bike के अंदर आपको डुअल चैनल एबीएस आता है जो कि स्विचेबल है। चलिए मैं आपको की दिखा देता हूँ। की कुछ इस प्रकार की आपको देखने को मिलेगी। उसके ऊपर आपको रॉयल एनफील्ड का लोगो दिया जाता है। टू कीज़ आती हैं, बेहतरीन कीज़ हैं दिखने में भी। चलिए शुरू करते हैं फ्रंट से। यहाँ पर लगेगा आपका वाइज़र। आपको राउंड शेप में एलईडी हेडलैम्प्स दिए जाते हैं। सेंटर में आपको रॉयल एनफील्ड का ऑन करने के बाद आपका हेडलैम्प्स कुछ इस प्रकार से ग्लो होगा। ये देखिए, हेडलाइट के साइड में आपको एलईडी इंडिकेटर्स दिए जाते हैं जो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलते हैं। येलो कलर में आपको इंडिकेटर ब्लिंक होंगे। आइए मैं आपको इंडिकेटर ऑन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर लगेगी आपकी नंबर प्लेट। फ्रंट सस्पेंशन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दिया जाता है अपसाइड डाउन फोक 43 mm, जिसका व्हील ट्रैवल डिस्टेंस है 200 mm। ये आपका फ्रंट मडगार्ड ब्लैक कलर के अंदर, ये आपका टायर मडगार्ड, बोथ साइड आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिलेंगे। यहाँ पर आपको हिमालयन लिखा हुआ मिल जाएगा येलो कलर के अंदर सस्पेंशन के ऊपर। ऐसे दिखते हैं आपके एलोय व्हील्स।
एलॉय व्हील के टायर सेक्शन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको मिलता है 90 90 21 M C fifty four H front tyre section, tubeless tyres हैं, सी एट के द्वारा मैन्युफैक्चर किए गए हैं टायर्स। फ्रंट ब्रेक की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दी जाती है हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक, 320 mm की वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक आती है, जो कि डबल पिस्टन फ्लोटिंग कैलिपर के साथ आती है। बाइब्रे की डिस्क ब्रेक है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको दी जाती है 230 mm। अंडर बॉडी प्रोटेक्शन दी जाती है आपको यहाँ पर। ये आपका हॉर्न, ये आपका रेडिएटर, ये आपका राइडर फुटरेस्ट और ये आपकी ब्रेक। बात करते हैं इंजन की। यहाँ पर आपको 452 सीसी का liquid cooled single cylinder D O H C four valve engine मिलता है, जो पावर प्रोड्यूस करता है 40.2 पी एस 8000 आरपीएम पर। टॉर्क आपको 40 न्यूटन मीटर का देखने को मिलता है 5500 आरपीएम पर। इंजन कवर के ऊपर आपको रॉयल एनफील्ड की ब्रांडिंग मिलती है। चलिए अब हम बात करते हैं आगे। यहाँ पर आपको येलो इंसर्ट दिया जाता है। टैंक के ऊपर आपको हिमालयन की ब्रांडिंग मिलती है। बात करते हैं फ्यूल टैंक की। यहाँ पर आपको दिया जाता है 17 लीटर का फ्यूल टैंक और ये आपकी टैंक फेयरिंग जो कि मैट ब्लैक पेंटेड है, रॉयल एनफील्ड उस पर लिखा हुआ है। पेंट में आपको ग्लिटरिंग इफेक्ट मिलेगा। यहाँ पर आपको हिमालयन रॉयल एनफील्ड का बैज मिलता है। उसके ऊपर आपको ई ट्वेंटी कंपैटिबल का स्टिकर दिया जाता है, जिसका अर्थ है कि लोअर एमिशन प्रोड्यूस करेगी पिछली बाइक्स के मुकाबले। ऐसे दिखता है आपका फ्यूल लिड। इस प्रकार से आप ओपन कर पाएंगे की लगाकर। यहाँ पर आपको यूएसबी टाइप सी पोर्ट मिलता है, ये देखिए। मैट ब्लैक पेंटेड आपको हैंडल दिया जाता है। यहाँ पर लगेगी आपकी की। आइए मैं आपको मीटर दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको 4 इंच का डिजिटल मीटर दिया जाता है। टी एफ टी डिस्प्ले है ये। ये आपको शो करता है वेलकम एनिमेशन। ऑन करने के बाद आपको ये शो करेगा battery indication, fuel indication, meters, side stand indication, RPM, मोड्स, लेआउट चेंज कर सकते हैं आप मीटर का। आप डुअल चैनल एबीएस को ऑन ऑफ कर पाएंगे। फ्रंट का अलग ऑफ कर सकते हैं, रियर का अलग ऑफ कर सकते हैं आप। और भी बहुत सारी ये आपको इन्फॉर्मेशन देगा। मैप भी ये शो करेगा आपको। गूगल के द्वारा पावर्ड है ये। आइए अब हम बात करते हैं सीट की। आपको स्प्लिट सीट दी जाती है, राइडर के लिए अलग, पिलियन के लिए वाइड सीट्स हैं और कंफर्टेबल सीट है। आपको कोई भी इशू नहीं आएगा जब आप इस पर लॉन्ग जर्नी अपनी कवर करेंगे। यहाँ पर आपको पिलियन सीट के ऊपर रॉयल एनफील्ड की ब्रांडिंग मिलती है। मैट ब्लैक पेंटेड आपको ग्रैब रेल्स दिए जाते हैं। आइए बात करते हैं रियर सस्पेंशन के बारे में। यहाँ पर आपको दिया जाता है लिंकेज टाइप मोनोशॉक, जिसका व्हील ट्रेवल है 200 हंड्रेड mm। सस्पेंशन के पीछे ही आपको रियर मडगार्ड दिया जाता है। ये आपका पिलियन फुटरेस्ट और ऐसा दिखता है आपका एग्जॉस्ट नोट। उसके ऊपर आपको एग्जॉस्ट मफलर दिया जाता है। रियर ब्रेक की बात की जाए तो यहाँ पर आपको दी जाती है हाइड्रोलिक डिस्क ब्रेक, जो कि 270 सेवेंटी mm वेंटिलेटेड डिस्क है। सिंगल पिस्टन फ्लोटिंग कैलिपर के साथ आती है आपकी ब्रेक। रियर में भी आपको बाइब्री की ही ब्रेक दी जाएगी। आपको सी एट का grip road side steel tyre दिया जाता है, जो कि रेडियल ट्यूबलेस टायर्स हैं। टायर सेक्शन की बात की जाए तो आपको 140 80 R seventeen M C sixty nine H tyre section देखने को मिलेगा। बहुत ही वाइड टायर है, आप कुछ इस प्रकार से अनुमान लगा सकते हैं। ये आपका साइड गार्ड, ये आपका पिलियन फुटरेस्ट, ये आपका राइडर फुटरेस्ट। आपको बाइक के अंदर six speed constant mesh transmission gear box दिया जाता है। ऐसा दिखता है आपका साइड स्टैंड और ये आपका डबल स्टैंड।
आइए अब हम बात करते हैं रियर से। यहाँ पर आपको दिए जाते हैं integrated turn indicator and tail lamps. यही आपकी टेल लैम्प्स है और उसी के अंदर आपको इंडिकेटर कुछ इस प्रकार से ब्लिंक होगा। ग्लिटरिंग इफेक्ट है टेल लाइट में। यहाँ पर लगेगी आपकी नंबर प्लेट, उसके ऊपर आपको वाइट लाइट मिलती है। ये आपका रिफ्लेक्टर, ऐसा दिखता है आपका मड गार्ड। बताइए कैसी लगी आपको new Royal Enfield Himalayan 450 हनैकल ब्लैक कलर कमेंट सेक्शंस में। अगर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। आने वाली बेहतरीन वीडियोस के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए सभी को राम राम, भारत माता की जय, जय हिंद।